तो दोस्तों आज हम आपके सामने लेके आए हैं Vivo V20 Pro के Google Camera को। जी हाँ दोस्तों, Google Camera जिसकी अपनी एक इमेज है मार्केट में। और दोस्तों Google Camera जब आप फोटो खींचते हो ना तो चमकती हुई फोटो आती है और मतलब अलग ही कैमरा है यार। मतलब वो जब कैमरा आप यूज़ करते हो ना सारे कैमरास को आप लोग भूल जाते हो। नो डाउट दोस्तों Google Camera और Vivo V20 Pro के कैमरे में बहुत फ़र्क है। Vivo V20 Pro का जो कैमरा है वो काफ़ी अच्छा आता है, मानता हूँ मैं। और बट दोस्तों Google camera on other side बिल्कुल अलग है। आप उसको ट्राई कीजिए, आपका अलग ही प्रेम उजागर होगा उसके लिए। तो दोस्तों मैं आपको इस वीडियो में बहुत कंप्लीट डिस्क्रिप्टिव वे में बताऊंगा कि कैसे आप इसको यूज़ करना है। तो आप इस वीडियो को देखिए और बताइए कमेंट सेक्शन में कि आपको वीडियो कैसी लगी, और कोई दिक्कत होती है तो वो भी मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि क्या दिक्कत आपको आ रही है। मैं लगभग सारे कमेंट्स का रिप्लाई मैं करता हूँ। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। और हाँ दोस्तों भूलिएगा नहीं कि हमारा गिव अवे अभी भी लाइव है, जाके पार्टिसिपेट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, नीचे जाके डिस्क्रिप्शन में देखिए क्या क्या करना है आपको उसके लिए, और एंजॉय कीजिए। चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। तो चलिए दोस्तों आपको बताते हैं Vivo V20 Pro के अंदर कैसे आप लोग GCAM को install कर सकते हैं। ऑल्दो दोस्तों बताया था कि Vivo V20 Pro के अंदर one of the finest camera आपको ऑलरेडी इंस्टॉल मिलता है, जिसका अगर आप लोग यूज़ करो तो भाई ये अपने आप में ही बहुत ही गजब है। बट दिक्कत क्या आती है, कई बार ऐसा होता है कि आप अपनी इनकी फ़ोटो लोगे तो क्या होता है कि आपकी जो फ़ोटोज़ आती हैं वो बहुत ज़्यादा वाइट वाइट आ जाती हैं, जो कि कई लोगों को नहीं पसंद होती, जस्ट लाइक मी, बिकॉज वो ओवरली टोन कर देता है आपकी फेस ब्यूटी मोड को करके ना, मतलब बिल्कुल कचरा करता है फ़ोटोज़ का। तो अगर आप भी जेन्युइन यूज़र्स हैं जिसको चाहिए भैया थोड़ा नेचुरल कलर्स में फ़ोटोज़ आएँ एंड थोड़ी नेचुरल फ़ोटोज़ आएँ, तो इन एनी केस आप लोग Google Camera को ढूंढ रहे होंगे। और GCAM for Vivo V20 Pro को मैं आपको बताऊंगा कि कैसे install करना है। सेकेंडली आपको बताऊंगा कि कैसे उसको कॉन्फ़िगर करना है, क्योंकि उसमें एक बग है जिसकी वजह से आप हो सकता है फ़ोटोज़ ना खींच पाएँ, तो उसको कैसे कॉन्फ़िगर करना है मैं वो बताऊंगा। एंड लास्ट में आपको बताऊंगा कि उसके अंदर क्या-क्या सेटिंग्स करनी है सो दैट आप उसकी परफॉर्मेंस को इंक्रीज कर पाएँ। तो दोस्तों तीन चीज़ें हैं, तीनों चीज़ें ढंग से देखना, नहीं तो वीडियो तो आप देख लोगे बट आप उसको यूज़ नहीं कर पाओगे ढंग से। ठीक है दोस्तों, तो चलिए दोस्तों फटाफट से आपको बताते हैं कि डाउनलोड कैसे करना है GCAM। दोस्तों डाउनलोड करने के लिए आपको ऊपर यहाँ पे आई बटन का एक लिंक मिलेगा, वहाँ पे जाइए और वहाँ से आप इस GCAM को डाउनलोड कर लीजिए। और नहीं तो दोस्तों आप लोग informative media डॉट इन पे जाके भी GCAM को डाउनलोड कर सकते हैं फॉर Vivo V20 Pro। ठीक है दोस्तों, जब आप वहाँ पे जाएंगे तो आपको एक लिंक मिलेगा जो कि गूगल ड्राइव का होगा। आ, मैं आपको दिखा देता हूँ वो गूगल ड्राइव का लिंक कैसा दिखेगा आपको। एंड वो जो दोस्तों लिंक होगा आपको कुछ भी नहीं करना होगा, आपको जस्ट उस पर क्लिक करके डाउनलोड करना होगा, जस्ट लाइक दिस।
तो दोस्तों ऐसा लिंक आपको खुल जाएगा। ऐसा क्लिक करने के बाद दोस्तों आप यहाँ पे जब डाउनलोड पे क्लिक करेंगे तो आपका एक ऐसा ऑप्शन आएगा पैकेज इंस्टॉलर का, आप इसको डाउनलोड करने के लिए लगा दीजिए और ये दोस्तों डाउनलोड हो जाएगा। 146 MB की फाइल है at the time of recording this video. हो सकता है दोस्तों मैं कुछ टाइम बाद इसको अपडेट करता रहूँ तो फाइल साइज़ चेंज हो सकता है, ठीक है। तो उसका मत सोचना कि फाइल साइज़ चेंज हो गया अब मैं क्या करूँ। तो वैसे ये जो काफ़ी ज़्यादा हद तक स्टेबल वर्जन है फॉर Vivo V20 Pro, आप इसको डाउनलोड कर लीजिएगा। फॉर सेविंग योर टाइम मैं इसको ऑलरेडी डाउनलोड कर चुका हूँ और इसको इंस्टॉल भी कर चुका हूँ। इंस्टॉलेशन प्रोसेस दोस्तों बहुत डायरेक्ट है। जब आपके पास APK डाउनलोड हो जाएगा आप उसमें इंस्टॉल पे क्लिक कर लीजिए एंड इंस्टॉल आपकी फाइल डायरेक्टली हो जाएगी, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों जैसे कि देख सकते हैं यहाँ पे आपके सामने भी ऐसा कुछ आएगा इंस्टॉल का ऑप्शन, आप इसको इंस्टॉल कीजिएगा और ये आपका इंस्टॉल हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, जब आपका इसका इंस्टॉल हो जाएगा तो आपको क्या करना है, आपको कैमरा को ओपन कर लेना है। आपको एक एप्लीकेशन मिल जाएगी कैमरा नाम से। कैमरा नाम से एप्लीकेशन जो है दोस्तों वो Google Camera है फॉर Vivo V20 Pro। बताया तो आपको जो आ, हो सकता है आपने पहले कोई Google Camera install किया हो जिसकी वजह से आप ये वाला कैमरा इंस्टॉल ना कर पाएँ, तो पहले आप पुराने Google Camera को डिलीट कर दीजिए एंड फिर इसको डाउनलोड कीजिएगा। तो भाई अभी हमारा ये जो है डाउनलोड हो चुका है, इंस्टॉल हो चुका है। अब मैं आपको बताता हूँ कि इसमें कमी क्या है। तो जैसे दोस्तों आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे कुछ शॉर्ट्स एंड अभी आपको दिखाता हूँ एक शॉट यहाँ पे दिखाता हूँ जो कि वो तब लिया गया था जब इसमें मैंने वो चीज़ चेंज नहीं करी थी, ठीक है। तो दोस्तों आप यहाँ पे देखेंगे कलर्स जो है काफ़ी ज़्यादा ख़राब आए हैं, यहाँ पे बीच में पैची सा कलर आए हैं जो कि क्लियरली दिखा रहा है कि कैमरा ढंग से वर्क नहीं कर रहा था। एंड जैसे आप इंस्टॉल करेंगे उसमें भी वर्क नहीं करेगा, तो आपको कुछ सेटिंग करनी पड़ेगी ताकि आप उसको कैमरा को वर्क करा पाएँ। तो दोस्तों उस सेटिंग के बारे में बात करते हैं इस पहले। तो भाई आपको क्या करना है, आपको जाना है ऐसे करके स्वाइप डाउन करना है ताकि आपके पास ये मेन्यू आ पाए और आपको जाना है दोस्तों सेटिंग्स के अंदर, ठीक है दोस्तों। सेटिंग्स में जाने के बाद दोस्तों आपको जाना है Advance Setting में, और दोस्तों Advance Setting में जाने के बाद आपको यहाँ पे क्लिक करना है H D R plus control को एनेबल करना है, ठीक है दोस्तों। ये बेसिक सेटिंग है, ये आपको करनी ही करनी है, इसको नहीं करेंगे तो आप यूज़ नहीं कर पाएंगे अपने GCAM को या Google Camera को, ठीक है दोस्तों। इसको करने के बाद आप बैक कर लीजिए। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे कुछ ऑप्शंस देखने को मिलेंगे H D R plus enhance वाला। तो दोस्तों यहाँ पे आपको ये तीन ऑप्शंस में से आपको सबसे राइट मोस्ट ऑप्शन को क्लिक कर लेना है। गूगल ए डब्ल्यू बी के अंदर आपको राइट मोस्ट पे क्लिक कर लेना है। Images quality for H D R में आपको हाई पे क्लिक कर लेना है, ठीक है दोस्तों। ये तीनों सेटिंग करने के बाद अब आपको बताता हूँ कि आपको और क्या सेटिंग करनी है अपने इस कैमरा को और भी ज़्यादा परफॉर्मेंस उसकी इंक्रीज करने के लिए। दोस्तों आपको जाना है लिप पैचर के अंदर।
और दोस्तों लिप पैचर के अंदर जाके आप यहाँ पे इसको पहले एनेबल कर दीजिए। ये कुछ नहीं है, बेसिकली आप कस्टम सेटिंग्स कर सकते हैं अपने कैमरा की और बहुत तरीके से फ़ोन के कैमरा को यूज़ कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, ये टोटली आपकी मर्जी होती है कि आप उसको कैसे यूज़ करना चाहते हैं। मैं आपको कुछ बेस्ट सेटिंग्स बता रहा हूँ जो कि ऑलमोस्ट सारे सिनेरियोज के लिए अच्छी लगती हैं। आप लोग ट्राई कीजिए, अगर आपको अच्छी लगे तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि हाँ ये सेटिंग अच्छी थी। अब जाइए दोस्तों बैक कैमरा के ऊपर, और बैक कैमरा में जाने के बाद दोस्तों आपको ए डब्ल्यू बी के अंदर गूगल पिक्सल 2 सिलेक्ट कर लेना है। अगर दोस्तों आप इसमें कुछ और सिलेक्ट करना चाहते हैं तो सिलेक्ट करके देख सकते हैं। उसमें थोड़ा टोन्स जो होंगे लाइटर टोन्स होंगी और जो कलर्स होंगे थोड़े से अननेचुरल होंगे। ठीक है, तो गूगल पिक्सल 2 के मुझे काफ़ी हद तक नेचुरल लगे, तो आप उसको यूज़ करके देखिएगा। अगर आपको लगता है कोई और प्रोफाइल और भी अच्छी है तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। ठीक है, इसके अलावा दोस्तों आपको शार्पनेस के अंदर 1.125 कर लेना है, थोड़ी सी इंक्रीज करनी है शार्पनेस क्योंकि थोड़ा सा डल लगा था। कॉन्ट्रास्ट को भी 1.125 कर लीजिए। हो सकता है आप कॉन्ट्रास्ट को थोड़ा और भी ऊपर करेंगे तब भी चलेगा। काफ़ी लोगों को कॉन्ट्रास्ट ज़्यादा वाली फोटोज़ अच्छी लगती हैं, इवन मुझे भी लगती हैं, और कई सारी सिनेरियोज में आपको कॉन्ट्रास्ट को कम भी करना पड़ता है, तो it totally depends on your choice. ठीक है दोस्तों, आपका ये सारी सेटिंग्स करने के बाद आप अपने Google Camera को यूज़ कर सकते हैं बहुत ही मस्त तरीके से और बहुत ही मज़ा आएगा आपको। अब दोस्तों कुछ बातें बता देता हूँ आपको। इसमें एक बग है, वो ये है, जैसे मैंने अगर कोई फ़ोटो कैप्चर करी और कैप्चर करने के बाद, जैसे आप देख रहे हो अभी कैप्चर हो रही है, कैप्चर होने के बाद जब मैं इस पर क्लिक करूँगा गैलरी पे तो वो फ़ोटो मुझे उस वक्त नहीं दिखाएगी। देखिए जब मैंने यहाँ पे क्लिक किया तो मुझे उससे पहले वाली फ़ोटो दिखा रहा है, विच इज़ अ बग. तो अगर आपको दोबारा से वो देखनी है तो आपको दोबारा से क्लिक करके देख सकते हो। ये आ गई आपकी फ़ोटो एंड ये आपकी प्रीवियस फ़ोटो। तो दोस्तों ये है आपका Google Camera for Vivo V20 Pro. तो दोस्तों ये सारी सेटिंग्स उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आई होंगी। तो प्लीज़ मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि आपको कैसा लगा Google Camera, कैसी लगी वीडियो, और साथ ही साथ अगर कुछ पसंद आया हो तो लाइक कर देना इस वीडियो को, साथ ही साथ अपने चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि मैं सारे ही फ़ोनों के Google Camera लेके आता रहता हूँ विद प्रेफरेंशियल सेटिंग्स। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए शब्बा खैर।